लद्दाख सीमा से एक बहुत बड़ी खबर आई है। भारत और चीन के बीच चल रहे इस तनावपूर्ण हालत में भारत ने चीन के खिलाफ लद्दाख सीमा में QR SAM missile system को तैनात कर दिया है। 15 जून को हुई खूनी झड़प में चीन के जाओ जोंकी का हाथ है। दोस्तों, अमेरिका की रिपोर्ट में कहा गया है कि डोकलाम युद्ध के बाद यह जनरल जाओ जोंकी की तीसरी चाल और हार है। जनरल जाओ जोंकी ने करीब 20 साल तिब्बत में समय बिताया है, इसीलिए चीन ने उन्हें सेंट्रल मिलिट्री कमीशन में शामिल किया है, जो कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी सैन्य फैसले लेने वाली संस्था है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में जनरल जाओ जोंकी के ऊपर वियतनाम के सैनिकों ने भीषण हमला किया था, लेकिन उस वक्त वो बच निकला था। वर्ष 2016 में जनरल जाओ जोंकी भारत के दौरे पर आए, फिर उसके बाद उन्होंने डोकलाम की साजिश करी। जनरल जाओ चीन के कम्युनिस्ट पार्टी को दिखाना चाहते थे कि, कि वो काम के व्यक्ति हैं और इसी वजह से 2017 में डोकलाम की घटना को अंजाम देने की कोशिश करी। जनरल जाओ चाहते थे कि डोकलाम की जमीन को हड़प लिया जाए ताकि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की नजरों में उनका कद और बढ़ जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और चीन को डोकलाम से पीछे हटना पड़ा। जनरल जाओ चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग के बहुत ही करीब हैं, जिसे चीनी सेना का बहुत ही क्रूर जनरल माना जाता है, जो घात लगाकर हमला करने में माहिर है। जनरल जाओ के ऑर्डर पर ही चीन के सैनिकों ने गलवान घाटी पर भारतीय सैनिकों पर हमला किया था, लेकिन जवाब में भारतीय सैनिकों ने चीन के तैंतालीस जवानों को मार दिया। दोस्तों, चीन ने भी मानना शुरू कर दिया है कि चीन के सैनिकों की भी मौत हुई है, लेकिन अब भारत ने भारतीय सीमा पर क्यू आर सैम को तैनात कर दिया है और चीन के खिलाफ इस सिस्टम मिसाइल से क्या एडवांटेज मिलेगा और क्यू आर सैम की खासियत क्या है, पहले जानते हैं क्यू आर सैम क्या है। दोस्तों, क्यू आर सैम का मतलब है quick reaction system air missile. तो दोस्तों, नाम से आपको पता चल गया होगा, यह दुश्मनों पर काफी रफ्तार से हमला करता है। Q R missile short missile system है, इसे भारत के डी आर डी ओ ने बनाया है। यह मिसाइल चीन के खिलाफ लद्दाख में युद्ध का रुख मोड़ सकता है। दोस्तों, क्यू आर सैम रडार के 360 डिग्री के कवरेज में रहता है। यह मिसाइल सिस्टम किसी भी मौसम और किसी भी भौगोलिक स्थिति में काम कर सकता है, जिसकी वजह से यह मिसाइल सिस्टम दुश्मनों के लिए काफी घातक बन सकता है। इस मिसाइल की रेंज 330 किलोमीटर तक है और यह मिसाइल 6 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक ही दुश्मनों को हवा में ही नेस्तनाबूद कर सकता है। दोस्तों, Q R SAM missile system को एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, जिसकी वजह से चीन को अगर पता चल जाए कि, कि इस जगह पर मिसाइल सिस्टम है तो भारत उसे तुरंत उधर से कहीं और ट्रांसफर कर देगा, जिसके कारण से चीनी इस मिसाइल सिस्टम को तबाह नहीं कर सकता है। तो चलिए जानते हैं ये मिसाइल सिस्टम चीन के खिलाफ भारत के लिए कैसे काम आ सकता है। तो मान लीजिए चीन और भारत के बीच युद्ध हो रहा है और हमारे सैनिक और टी नाइन्टी टैंक चीन पर भारी पड़ रहे हैं तो चीन भारत के ऊपर लड़ाकू विमान से हमला करने की कोशिश करेगा। तब Bharat Q R SAM missile को फायर करके चीन के हेलीकॉप्टर और लड़ाकू विमानों को हवा में ही तबाह कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब आप जान गए होंगे कि भारत का Q R SAM missile system चीन के खिलाफ युद्ध में कितना काम आ सकता है। Q R SAM missile system चीन के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है।